दोस्तों, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, हम इसी मॉडल को आज डिस्कस करने वाले हैं। बहुत ही खूबसूरत प्लान होने वाला है। आ, हमारे एक सब्सक्राइबर थे, वो हमें लगातार कमेंट कर रहे थे कि सर मुझे एक ऐसा प्लान चाहिए जिसमें दो साइड रोड हो, एक फ्रंट में और एक साइड में। तो इसी वजह से मैंने दोनों साइड पोर्च और विंडो लगा रखी है। अगर आप फ्रंट की, हालांकि फ्रंट इसका ये है, लेकिन साइड से भी उनका एक रोड निकला हुआ है, तो इस वजह से इधर भी मैंने सिमिलर ही डिजाइन क्रिएट किया है। तो इसी मॉडल को आपके सामने आज हम डिस्कस करेंगे, इसका पूरा टू डी प्लान क्या होने वाला है, थ्री डी प्लान क्या होने वाला है। साथ साथ अगर आप हमारा पूरा वीडियो देखें तो मैं इसमें कॉस्ट भी आपको एस्टीमेट कॉस्ट बताऊंगा कि आपको घर को बनवाने में कितना पैसा लगभग लगने वाला है। ये डिपेंड करता है कि आप किस शहर से में रहते हैं, कहाँ से वीडियो देख रहे हैं। अलग अलग शहर पर लेबर कॉस्ट वगैरह अलग अलग होती है, मटेरियल कॉस्ट अलग होता है। तो जो भी मैं पैसा बताऊंगा वो अनुमानित राशि होती है, ना कि एग्जैक्ट। तो इसी मॉडल को आज हम डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले अगर इसकी बात करें लंबाई और चौड़ाई की, लेंथ और विड्थ, तो इसकी सबसे पहले अगर हम बात करें चौड़ाई की तो यहाँ पर थर्टी फीट, तीस फीट इसकी चौड़ाई है। और इधर की बात करें तो इधर थर्टी सिक्स फीट आपका कवर किया है। अगर हम बात करें थर्टी सिक्स तो इस वाले पिलर से लेकर आपके पीछे वाली वॉल तक थर्टी सिक्स फीट है। और इधर अगर हम बात करें तो ये वाला पोर्शन यहाँ से लेकर यहाँ तक भी थर्टी फीट है। तो 30 बाई छत्तीस फीट में पूरा मकान बना हुआ है। फ्रंट एलिवेशन आप देख सकते हैं जो कि एक पोर्च डिजाइन बना है और आपका कर्व्ड शेप में है। आपको यहाँ पर दो पिलर देखने को मिलेंगे। इसके बाद ये मेन डोर है जहाँ से एंट्री करेंगे। और मेन डोर के साइड में दोनों तरफ मैंने आपको विंडो दिया है, इससे प्रॉपर वेंटिलेशन हो सके, हवा वगैरह जा सके। वहीं अगर इधर की बात करें तो ये भी एक विंडो का डिजाइन है जो कि वी शेप में बना हुआ है। और यहाँ पर भी आप दोनों तरफ मैंने विंडो दिया क्योंकि दोनों तरफ बेडरूम है, जिससे प्रॉपर बेडरूम में हवा वगैरह पास होती रहे। अगर अब इस साइड की बात करें जो आपका साइड में बना है, तो इधर भी सिमिलर ही डिजाइन है, जैसा कि आपका फ्रंट में सिमिलर वही डिजाइन, सिर्फ यहाँ पर आपके डोर के बगल में विंडो वगैरह मैंने नहीं दिए हैं, इतना चेंजमेंट है। तो अब हम बात करते हैं इसके ग्राउंड फ्लोर की। तो ये दोस्तों इसका ग्राउंड फ्लोर है। जैसे आप अगर हम इसका टॉप व्यू आपको दिखाना चाहें, ऊपर से आपका घर कैसा दिखने वाला है, तो ये ओवरऑल आपका घर दिखने वाला है, जिसमें मैंने तीन बेडरूम क्रिएट किए हैं, लेट बाथ, किचन, वेंटिलेशन और स्टेयर्स वगैरह यहाँ पर बना रखी हैं। अगर जैसे आप सामने से एंट्री करेंगे तो आपको सबसे पहले दो बेडरूम देखने को मिलेंगे, एक लेफ्ट हैंड साइड में, एक राइट हैंड साइड में। जैसा कि आप देख पा रहे होंगे दोनों के लिए अलग अलग यहाँ पर डोर मैंने दे रखे हैं। आप आगे बढ़ेंगे तो आपको यहाँ पर इस कॉर्नर पर एक बेडरूम और मिलेगा। इस बेडरूम और उस बेडरूम के बीच में ये डोर है जो कि साइड वाला आपका रोड है। यहाँ से अब मैंने एक और डोर दिया, यहाँ से भी आप एंट्री करना चाहें तो यहाँ भी एंट्री कर सकते हैं। तो आपके तीनों कॉर्नर पर बेडरूम है। इधर की अगर हम बात करें तो ये आपका किचन एरिया बन जाता है। साइड से आपका लेट एंड बाथ है और लेट एंड बाथ यहाँ तक आपका पूरा बना हुआ है। इस कॉर्नर पर उन्होंने एक वेंटिलेशन दिया है। आप इस कोने पर एक अगर जाल रखवाते हैं तो आपको इस जाल का फ़ायदा ये होगा कि आपका सबसे पहले बेडरूम जो बाथरूम है, यहाँ पर आप वेंटिलेशन दे पाएंगे, एक छोटा सा विंडो, और ये किचन पर भी आप साइड में विंडो दे पाएंगे, तो ऊपर से रोशनी वगैरह आपकी हवा वगैरह पास होती रहेगी, तो आप किचन लेट बाथ दोनों का वेंटिलेशन प्रॉपर से हो सकेगा। इधर की बात करें तो इधर आपके तीनों बेडरूम में ऑलरेडी विंडो मैंने दी है, तो इसमें धूप या हवा की कोई भी प्रॉब्लम आपको नहीं होने वाली है। आपको बीच में जाल नहीं रखवाना पड़ेगा अगर आप इस कॉर्नर वाले जगह पर आपका जो भी जाल वगैरह रखवाना चाहते हैं। अगर आप बीच में जाल रखवाना चाहते हैं तो आप इसे लीव कर दें, इसे हटा सकते हैं और आपका लेट बाथ पूरा लंबा लंबा बड़ा सा और हो जाएगा। तो ये डिपेंड करता है कि आपकी रिक्वायरमेंट क्या है, आप क्या चाहते हैं, उसके अकॉर्डिंग आप इस घर को कन्वर्ट करिएगा। अब अगर हम बात करें इसे आपको जूम करके इस पिलर का डिजाइन, इस आपका जो ऊपर डिजाइन बना हुआ है वी शेप में कैसा है, तो आप देख सकते हैं यहाँ पर बी सबसे नीचे कर्व्ड शेप है, उधर वी शेप में बना हुआ है पूरा प्लान। और इधर साइड में भी साइड में भी आप देख सकते हैं, तो यहाँ पर आपको चार बेड आपके विंडो मिलते हैं देखने को, जो कि वी शेप में बने हुए हैं। अब बात करते हैं इसके लास्ट फ्लोर की। तो लास्ट फ्लोर पर अगर आप जाना चाहते हैं तो यहाँ पर साढ़े तीन फीट का बाउंड्री वॉल मैंने दिया है। स्टेयर्स को जो आपको मैंने जीना बनाकर यहाँ पर दिया है, उसको मैंने यहाँ गुमटी नहीं क्रिएट की है। अगर आप करना चाहते हैं तो आसानी से कर सकते हैं, मैंने पूरा कवर कर रखा है। तो ये आपकी अगर ग्रिल की बात करें तो ग्रिल को मैंने ईंट और जो आयरन का लोहे की यहाँ पर ग्रिल को इस्तेमाल किया है, यहाँ देख सकते हैं ये आपका लगभग ढाई फीट आगे से बना हुआ है, ये वॉल के जस्ट सामने बना हुआ है, इसको मैंने आगे नहीं निकाला है। ये भी ढाई फीट अप्रॉक्स बाहर निकला, ये भी निकला, ये भी सिर्फ जहाँ पर आपका ये पोर्च डिजाइन है यहाँ पर मैंने इसको आगे नहीं किया है। तो ये पूरा ओवरऑल मकान बनकर रेडी हो जाता है तीस बाई छत्तीस फीट में। अब बात करते हैं इसकी कॉस्ट की कि आप अगर इस घर को बनवाते हैं तो कितना कॉस्ट आपका आएगा। तो ये लगभग 900 से 1000 स्क्वायर फीट है। अगर आप कानपुर के आसपास बिलोंग करते हैं तो लगभग 8 से 10 लाख रुपए विथ फिनिशिंग आपका पैसा यहाँ पर लगने वाला है। अगर आप कहीं बड़े शहर से बिलोंग करते हैं तो डिपेंड करता है वहाँ पर मटेरियल कॉस्ट क्या है, लेबर कॉस्ट क्या है, उसके अकॉर्डिंग आपकी जो भी लागत है वो वेरी कर सकती है। हाँ, अगर आप उत्तर प्रदेश में कानपुर के आसपास कहीं रहते हैं तो 8 से 10 लाख रुपए में आसानी से आप इस घर को बनवा सकते हैं। इसमें लैंड की कॉस्ट बिल्कुल नहीं इंक्लूड है, सिर्फ बनवाने का खर्चा यहाँ पर मैंने बताया है। तो ये प्लान अगर आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को हमारे लाइक शेयर जरूर कर दें। अगर आपने अभी तक small house plan को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर करें। कोई भी अगर आप मकान बनवाना चाहते हैं तो आप हमें कॉन्टेक्ट कर सकते हैं, नंबर हमारा आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वो हमारा एक व्हाट्सएप नंबर है, वहाँ पर कॉल नहीं लगेगा, केवल आप हमें मैसेज कर पाएंगे। तो मैसेज करके आप अपनी रिक्वायरमेंट वगैरह बता सकते हैं, लेकिन विशेष ध्यान ये रखना है कि आपको वो हमारी Paid Services है, वहाँ फ्री पे आपका कोई भी प्लान नहीं बनाया जाएगा। आपको वहाँ पर पेमेंट करना होता है 50% एडवांस, 50 बाद में। तो वो पूरा डिटेल अगर आप चाहते हैं तो आप हमें डिस्क्रिप्शन में दिए गए नंबर पर कांटेक्ट जरूर करिएगा। और अगर आप हमें इंस्टाग्राम या ट्विटर पर फॉलो नहीं करते तो उन सभी के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, आप वहां पर फॉलो करिएगा, क्योंकि वहां पर भी मैं अपडेट लगातार देता रहता हूं। Thanks for watching.